Hello friends, आप सभी का हमारे चैनल पे स्वागत है। गाइस, इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आपने फ़ोन पे का पिन भूल चुके हैं, यूपीआई पिन जो होता है, जिसे आप इसे बैलेंस चेक कर सकते हैं या फिर पेमेंट किसी को भी कर सकते हैं, अदर को, कई सारी चीज़ें आप कर सकते हैं, इसी के थ्रू आपका पेमेंट होता है। तो अगर आप उसे भूल चुके हैं तो उसे किस प्रकार से रीसेट किया जाता है, आज की इस वीडियो में बताऊंगा। तो गाइस देखिए, मैंने इसे ओपन कर लिया है, मतलब इसे डाउनलोड कर लिया है और इसे अपडेट कर लिया है, क्योंकि ये लेटेस्ट लगातार दिन ब दिन अपडेटेड होते जाते हैं ऐप्स, तो मैंने इसे लेटेस्ट ऐप कर लिया है जिससे आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो देख सकते हैं, मैं इसे ओपन डायरेक्टली ओपन कर देता हूँ, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ से मेरा फिंगरप्रिंट ले रहा है, तो मैं इसे फिंगरप्रिंट दे देता हूँ। अब मेरा फ़ोन पे का जो है, मैंने अपना यूपीआई पिन ही भूल गया हूँ गाइस, जो पेमेंट का पिन होता है। अक्सर क्या होता है गाइस कि मैंने काफ़ी दिन बाद यूज़ कर रहा हूँ, तो इस कारण से मुझे पिन ही भूल चुका है। देखिए मैं यहाँ पे चेक बैलेंस पे क्लिक करता हूँ, तो यहाँ पे मेरा ये बैंक का अकाउंट आ रहा है, ये बैंक अकाउंट है, और इसमें मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो ये हमें पिन जो होता है मैं भूल चुका हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पे ट्राई भी करता हूँ तो ये आ, होता ही नहीं है फिचिंग बैलेंस। तो देख सकते हैं इस प्रकार की प्रॉब्लम आती है। तो इस प्रॉब्लम को आप किस प्रकार से रीसेट कर सकते हैं आज की इस वीडियो में बताऊंगा। तो देखिए गाइस, यहाँ पे नीचे ही आपको U P I pin reset U P I pin आता है और री इंटर यूपीआई को यहीं पे टैप करना है। अब जैसे ही आप यहाँ पे टाइप करते हैं तो गाइस आपको कुछ इस प्रकार का एटीएम कार्ड का जो नंबर है वो आपसे यहाँ पे पूछता है। जो एटीएम कार्ड में जो नंबर लिखे होते हैं वो आपसे पूछता है। तो लास्ट के सिक्स डिजिट पूछा है और वैलिडिटी नंबर पूछा है। तो गाइस आपको यहाँ पे ये ध्यान रखना है, जैसे देख सकते हैं मैं ये वाला बैंक अकाउंट है, आप कई सारे बैंक अकाउंट को अपने फ़ोन पे पे लिंक करते हैं तो उसी बैंक अकाउंट का फ़ोन एटीएम कार्ड भी यहाँ पे एंटर करना है, दूसरा वाइज अदरवाइज दूसरे का करेंगे तो आपको फेल हो जाएगा। तो इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। जैसे मैंने एक बार ट्राई किया तो मुझे दूसरा मैंने फिल कर दिया तो ये हो गया। तो अब देखिए मैं यहाँ पे ये इसको फिल कर लिया है, ठीक है ना। अब अब वैलिडिटी नंबर यहाँ पे मैं डाल कर लेता हूँ। I hope आप लोगों को नहीं दिख रहा होगा, ये सिक्योरिटी पर्पस मैंने थोड़ा सा ब्लर करके रखा होगा। तो अब इसे प्रोसेस पे मैं क्लिक कर देता हूँ। अब देखिए यहाँ से enter a six digit bank O T P, तो आपके बैंक से एक ओ टी पी आएगा। देखिए ओ टी पी आ गया है यहाँ पे, ऑटोमेटिकली ये, ये यहाँ पे फिल हो गया है। और यहाँ पे मेरा राइट का ऑप्शन यहाँ पे शो हो रहा है, मैं थोड़ा सा नीचे कर देता हूँ, राइट का ऑप्शन हो रहा है, यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ। अब देखिए enter four digit A T M pin, तो गाइज आपको एटीएम का जो पिन होता है वो एंटर करना है, ना कि आपको यूपीआई पिन आपको सेट करना है। यहाँ पे जो आपका एटीएम का पिन होता है, जो आपने जब भी आप एटीएम मशीन में जाते हैं तो उसको पिन डालते हैं ना, तो वो वाला, ना कि यूपीआई। इस बात का ध्यान रखिएगा आप लोग। तो यहाँ पे मैं अपना पिन डाल लेता हूँ, जो भी मेरा पिन है यहाँ पे मैं एंटर कर लेता हूँ। और set a four digit U P I pin, अब यूपीआई पिन आपको सेट करना है जो आपने भूल गया है, तो आपको ध्यान से ये फिल कर लेना है। मैंने इसे थोड़ा सा ब्लर करके रखा होगा। अब ये कंफर्म फोर डिजिट पिन, मतलब वही पिन आपको फिर से डाल करना है जो आपने अभी अभी इंटर किया है। तो मैं वो फिर से एंटर कर लेता हूँ।
अब गाइस देखिए क्या होता है, अभी पिचिंग हो रहा है। देखिए U P U P I pin is successfully set नीचे लिख के आ रहा है, आपको दिख रहा होगा। तो इस प्रकार से आप सेट कर सकते हैं, ठीक है ना। अब मैं इसका बैलेंस भी चेक कर सकता हूँ। मतलब अगर आपने कई दिन बाद यूज़ कर रहे होंगे तो भूल जाता है। जैसे मैंने कई दिन बाद यूज़ किया तो मेरा भूल ही गया था। तो देखिए यहाँ पे मैंने किया और शायद अब मेरा बैलेंस यहाँ पे शो होने लगेगा। तो गाइस देख सकते हैं मेरा बैलेंस अभी माइनस एक सौ नब्बे रुपीज़ है। तो इस प्रकार से आप चेक कर सकते हैं आप अपना कि आपका कितना बैलेंस है और अपना यूपीआई सेट कर सकते हैं। I hope video like it. Video को थोड़ा सा भी पसंद आई हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल। Thank you.